हलो व्रिवन त्यार बड़ी बेसबरी से इंतजार था कि कुछ गौवर्मेंट कॉलेज के पॉर्टल भी ओपन हो जाए विकॉज प्राइवेट प्राइवेट कॉंसलिंग तो काफी दिन से चल रही है फिलल आज की इस वीडियोगे हम लोग बात करने वाले हैं रिप राजिस सांगे अंडर में काफी सारे कॉज आते मिल जाते हैं और कापे सारे प्राइवेट कॉलेज जो की अच्छे कॉलेज भी है मैं बोलूँगा कि आजन एक्क्यूवेलेंट ग्रेटर नोडा के अंदर जो कुछ टॉप प्राइवेट कॉलेज हैं उनके एक्क्यूवेलेंट तो हैं ही लेकिन वस यहां पर एक अच्छी चीज यह है जितनी अपने यूपी में प्राइवेट गॉर्मेंट कॉलेज की फीज है जितने अपने यूपी में गॉर्मेंट कॉलेज की फीज है 80,000, 85,000, 90,000 या जैसे कि आईटी लखनों में आईटी और आइटी और आइटी और एई ब्रांच की 1,14,000 है तो अगर हम बात करें कि राजिस्तान में सर्फ प्राइवेट कॉलेज की फीज कितनी हैं मैं उन रहा हूं जो रिप की कांस्लिक में पाइडिसिपेड करते हों काफी अच्छी काफी decent placement देते हैं और रहाई के यहां की 85,000 90,000 Max to Max 95,000 पर यर वो भी समस्टर वाइस आपकी फीस जमा होती है तो हाडली आप 40,000 पर समस्टर आप फीस ले सकतो आपने 80,000 पर यर का फीस स्ट्रक्चर ले लिया 85 पर ले लिया पूरा इन्क्लिवूडिग आपकी जुह आजो से अपिलेसिति का लिप lubCola क्या isn'tा K वहां पर क्योंकर अगर मैं बात करूँ कि गृव्मेंट कोणी सब्सक्राइब कामपस तो यह तीन कामपस प्राइब गॉर्मेंट में काफी अच्छे इनकी फीस कितनी अगर फीस की बात करूं अगर आप का नॉर्मल भी बजट है तो आप यहां के लिए जा सकते हो और प्राइबेट और गॉश्ट दे दुगा तो आप देख सकते हो इसक्रिंपर की लिस्ट है आप पर काफी जैसे कि गौर्मेंट इंजिनिंग कॉलेज भीकाने अजमेर और इस तरीके से हारे कई नगय पौपलर जगह पर है राजस्तान क्युक्하세요 राजस्तान है काफी बड़ा Talking क्डा पॉर्फ इस तरह से काफी सारेकॉरमनट कॉलेज हैं क्लिस्त और से कंस्लिंग से रिलेटेड अमनलोग बात पर उनुवा था तो जो एच वीडियो का अगर हम बात करें तो वो पोटल 22nd of September से open हो रहा है और इधर राजिस्तान का पोटल उससे भी पहले open हो चुका है उसकी registration स्टार्ट हो चुकी है official website का link हम आपको description पर दे देंगे तो जान लेते हैं कि उनकी important dates क्या-क्या है अब अगर मैं बात करूँगी सर इसके official website क्या है reap 2021.com तो यहाँ पर जा सकते हैं उनके लिए एक अच्छी चीज और होगी कि वो स्टेट गवर्मेंट वाला जो scholarship का फंडा उसमें भी apply कर सकते हो फीज तो आपकी कम ही है फिलाल उसके साथ साथ में आप scholarship वगरा के लिए भी देख सकते हो अब जो भी लोग यूपी से जाकर वहाँ पर एडविशन लेंगे वो आपका 6th of September तक है जो कि आपका portal open हो चुका है और इस तरीके से आपका 21st September तक आप 250 रुपीज की application form फीज है counseling form फीज है वो आप पे कर सकते हैं लास्ट डेट आप जो submission है 22nd September तक है इसमें के काफी ज्यादा एक अच्छा समय मिल जाता है कि हम easily अपने registration मगरा साला process कर सक सकते हैं schedule आप दे रखा है आप देख सकते हो easily जैसे कि आपका 25 अभी recent अगत से ही registration portal open हुआ है जो कि 6th of September तक लेंगे उसके बाद आपकी form फीज वगेर है जो आप payment submit कर सकते हो 22nd September तक उसके बाद में tentative एक merit list आ जाएगी and tuition fewer merit list तक जो होती candidates की 27th of September तक आपको देखने को मि जाएगी और कहीं ना कहीं इधर थोड़ा सा registration और submission के बीच में काफी इनोंने gap ले रखी है उसके बाद जो round 1 की जो final merit list declaration होगी वह आपकी 29 को हो रही है और 28 को भी एक tentative online जो merit list होगी round 1 की वह यहापर release कर दी जाएगी लेकिन जो 29 को आएगी वह final merit list होगी और registration मैं आपको बता दूं कि बार बार नहीं हो रहा है ultimately आपका registration वन टाइम ही है तो इसलिए आपको जो registration का time है अगर आप इंटरस्टेड हो आप लोग बजर्ट में देख रहे हो वह आपकी बीटेक ना तीन लाख रुपए आपकी टोटल फीस पे करनी है 80,000 के साब से देखोगे तो आप आपको इन्यांस करने के बाद भी तबको 4 LPA की placement लगी जानी है 4.5 इतना तो होई जाना है तो और वाई तो कही ना कही positive है यह तो मैं बोलूँगा उसके बाद में आपका last date of choice filling उसके बाद 30 आपको choice filling होगा जो finally जो seat allotment आएगा वो आपको first round के वो first October तक आपकी allotment आ जा होगा seat blocking amount अगर आप submit कर रहोगे इस तरह से इसका पूरा process चलता है तो अगर आपको काउंसलिंग करना है तो आप इनकी official website पर जाकर registration कर सकते हो एक इनका फिलाल reservation criteria भी है तो आप उसको भी देख सकते हैं जैसी के reservation criteria होता है OBC EWS SC और ST तो यहां पर भी reservation criteria है अगर आप defense quota भी है आप पर जैसे कि आप female candidate की बात करोगे तो 25 परसेंट की reservation है एक सर्विसमेन का 3 परसेंट का reservation है तो काफी हद तक यहां पर भी seat matrix matter करता है और PWD के लिए 5 परसेंट की reservation सब जेगे होती तो सेम फंडा यहां पर भी है तो आप देख सकते हो स्कीन पर reservation policy तो वीडियो आज की यहीं तक अगर आप प्रीप काउंसलिंग पाडिसिपेट करना चाह रहे हैं तो आप हमारी टीम से काउंसलिंग कर सकते हैं तो मिलता हो नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बबाए